हाई दिस इस रैनुका अन एजुकेटर ऑफ क्वांटान रिजनिंग, आज हम जो पॉजल करेंगे वो सेट 7 होगा, अब तक हम 6 मेंस लेवल पॉजल कर चुके हैं, ठीके, आज का ये जो पॉजल है, ये थोड़ा लेंदी पॉजल होगा, ठीके, इसलिए आज पहले आप खु ले लिजे और कुछ से सॉल्व करें, और जो इंग्लिस मेंसे हैं, उनके लिए ये है क्वेस्टिन, इंग्लिस में, ठीके, चलो, देखो, क्या क्या रहा है, ठीके, देखो, यहां पे कुछ बुक्स हैं, बुक्स्टोर हैं, A, B, C, D, E, F, G, जो कुछ नमबर ऑफ बुक्स सेल कर रहे हैं, 6, 7, 9, 14, 15, 16, and 21, यहां तक सिर्फ आपको information है, यहां से puzzle स्टार्ट हो रहा है, ठीके, जो की हम next page बे जाकर करेंगे, सिर्फ यहां तक हम याद रखके चलते हैं, next slide पे इसे solve करेंगे, यह नमबर ऑफ बुक्स सिर्फ हमें याद रखना है, 6, 7, 9, 14, 15, 16, and 21, ठीके, चलो चलते हैं, next slide पे, तो यह आगे हम next slide पे, नमबर ऑफ बुक्स क्या-क्या थे, पहले वो लिख लेते हैं, 6, 7, 9, 14, 15, 16, and 21, और डेस यहां पे, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, or Sunday, ठीके, अब देखो, क्या कह रहा ही, The book A sold books in one of the days after Friday, ठीके, after Friday मतलब Saturday भी हो सकता है, Sunday भी हो सकता है, यहां पे A लिख लेते हैं, इस तरफ A, Sunday को लिख लेते हैं, ठीके, next क्या कह रहा है, On Wednesday, the number of books sold are 14, ठीके, Wednesday को जो books sell कर रहा है, वो 14 number of books है, इस तरफ भी 14, यहां पे लिख लेते हैं, Next क्या कह रहा है, The difference between the number of books sold in Monday and Friday is a multiple of 3, ठीके, Monday और Friday क्या difference जो है, वो 3 का multiple है, ठीके, आगे क्या कर रहा है, There are two shops between shop F and the shop which sold 6 books, ठीके, F, 1, 2, छोड़ के 6, यहां पे भी F आ सकता है, यहां पे भी 6 आ सकता है, Next, shop B sold books on one of the days immediately before the shop which sold 9 books, ठीके, 9 books के immediate before कौन है, B है, B, 9, ठीके, Next क्या कह रहा है, There are two shops between B and G, ठीके, B, 1, 2, G, यहां पे भी आ सकता है, Next, क्या कह रहा है, There are three shops between D and F, ठीके, D और F के बीच, ठीके, D, 1, 2, 3, F, यहां पे भी आ सकता है, D, यहां पे भी आ सकता है, ठीके, आगे क्या कह रहा है, C does not sold the least number of books, list number of books, यहां क्या है, 6 है, तो C, 6 number of books sold नहीं कर रहा है, ठीके, Next, क्या कह रहा है, The sum of books sold in Wednesday and Saturday is more than 15, and the sum equals to the number of books sold on Friday, ठीके, Wednesday और Saturday का जो sum है, Wednesday, plus Saturday का जो sum है, number of books का, वो Friday के equal है, और more than 15 है, ठीके, आगे क्या कह रहा है, The difference between the number of books sold by B and G is less than 8, ठीके, B और G के बीच का difference जो है, less than 8 है, ठीके, Next, क्या कह रहा है, The sum of which sold 9 books not in Friday, जो 9 books है, वो Friday को नहीं है, ठीके, आगे क्या कह रहा है, देखो, The sum of F sold books in one of the days after the sum of which sold 6 books, ठीके, यानि 6 के बाद F आएगा, तो F यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे होगा, 6 यहाँ पे नहीं होगा, ठीके, Next, क्या कह रहा है, The sum of which sold more than 14 books, not an odd number, is immediately after the sum of which sold 14 books, ठीके, कह रहा है, The sum of which sold more than 14 books, more than 14 यहाँ पे क्या है, 15, 16 और 21, लेकिन वो कह रहा है, not an odd number, यानि 15 और 21 तो odd हो जाएंगे, यानि 16 की बाद कर रहा है, 16 जो है, वो क्या कह रहा है, Is immediately after the sum of which sold 14 books, 14 यहाँ पे अलरेड़ी है, 16 धरस्टे को होगा, इधर भी 16 धरस्टे को होगा, ठीके, आगे क्या कह रहा है, देखो, sub F sold more books than D, ठीके, F जो है, वो D से ज्यादा books sell कर, ठीके, अब देखो, हमारे पास सिर्फ A points बचे हुई है, इन points को लेकर ही हमें यह puzzle को solve करना है, ठीके, देखो, यहाँ पे आप किस point को उठा सकते हो, वो देखो, इस point को आप नहीं उठा सकते D और F के बीच कौन उपर आएगा, कौन नीचे आएगा, लेकिन इस point को आप उठा सकते, क्यूंकि यहाँ पे आपको पता है, 6 उपर आएगा, 2 छोड़ के F आएगा, ठीके, इसको अगर arrange करोगे, तो कैसे करोगे, अगर 6 Monday को आया, तो Tuesday Wednesday छोड़ के, Thursday को क्या आएगा, F आ नीचे भी कुछ प्लेस नहीं, तो definitely F यहाँ पे नहीं आएगा, 6 Tuesday को आएगा, ठीके, मान लो 6 Tuesday को आया, तो 1, 2 छोड़ के F यहाँ पे आएगा, ठीके, 1, 2, 3 छोड़ के D यहाँ पे आएगा, नीचे D नहीं आ सकता, क्यूंकि नीचे सिर्फ दो ही प्लेस बचे हैं, तो D यहीं पे आएगा, ठीके, अब देखो, 6 Wednesday को नहीं आ सकता, क्यूंकि यहाँ 14 है, Thursday को नहीं आ सकता, 16 है, इसके नीचे भी नहीं आ सकता, क्यूंकि उसके नीचे 3 और चाहिए, 1, 2 छोड़ के F चाहिए, तो definitely 6 यहाँ पे होगा, और F यहाँ पे होगा, ठीके, इस तरफ भी 6 यहाँ पे होगा, 1, 2 छोड़ के, F यहाँ पे होगा, ठीके, और 1, 2, 3 छोड़ के, D यहाँ पे आएगा, ठीके, अब देखो, किस पॉइंट को उठा होगी, इस पॉइंट को उठा होगी, 9 के इमेड़ेट उपर B होगा, यहाँ पे 9 को कहाँ बिठा सकते हो, यहाँ पे 9 को बिठावगे तभी B यहां पर आएगा कहीं और पर प्लेस नहीं कर सकते हैं यहां तो D है और कहीं प्लेस बचा नहीं है तो यह भी हो गया यहां पर एक है B और G के बिच दो सब्स हैं बी 1 टू छोड़के G यहां पर आएगा इस तरफ बी 1 टू छोड़के D है यहां पर 1 टू छोड़के G नीचे आएगा ठीक है यानि यह पॉइंट भी हो गया अब देखो इस पॉइंट को उठाओ Wednesday plus Saturday is equal to Friday जो number of books sell किये गए है और more than 15 के राहे यहां पर ठीक है Wednesday आपको पता है यहां पर 14 number of books हैं इसमें कितना आड करोगे जो कि F के बराबर होगा कुछ number of books होंगे यहां पर देखो कौन से number of books जो use हो चुके है 6 यूज हो चुका है 7 बचा है 9 यूज हो चुका है 14 यूज हो चुका है 15 बचा है 16 यूज हो चुका है 21 बचा है अब 14 में 15 आड करोगे तो कितना होगा 29 हो जाएगा जो कि number of books है ही नहीं 21 आड करोगे तो और भी ज्यादा हो जाएगा जो कि number of books है ही नहीं definitely 7 add करोगे, तू ही कितना होगा, 14 में 7 add करोगे, तो 21 होगा, यानि 2 number of books आगे, यानि Saturday को कितना होगा, यहाँ पे 7 number of books, तो Friday को कितना होगा, 21, ठीके, बचा और क्या, 15 बचा, तो Monday को होगा, 15, similarly, यहाँ पे Saturday को 7 होगा, और Friday को कितना होना चाहिए था, 21 होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे 9 है, और यहाँ पे point बचा हुआ है, देखो, 9 number of books, Friday को sell नहीं किये जाएंगे, यानि, यह point भी होगा, cancel, तात में यह sequence भी होगा, हमारा, गलत, यह sequence होगा, सही, है न, और क्या point बचा हुआ है, देखो, यहाँ पे point बचा हुआ है, F जो है, वो more than D है, यानि F जितने number of books sell कर रहा है, वो more than D होना चाहिए, D यहाँ पे 15 है, F यहाँ पे 20 है, यानि यह satisfy कर रहा है, यह point भी होगा, cancel, यहाँ पे देखो, B minus G, less than 8 होना चाहिए, यहाँ पे G 14 है, B 7 है, इसक तो हो गया, cancel पहले से ही, यह देखो, यहाँ पे C जो है, वो 6 number of books sell नहीं कर रहा है, तो C आएगा, यहाँ पे, और क्या बचा, A, B, C, D चला गया, E बचा, E यहाँ पे आएगा, ठीक है, और यह भी point हो गया, cancel, यहाँ पे एक और point बचा है, देखो, इसको भी चेक कर लेते मंडे और फ्राइडे का difference जो होगा, number of books का, वो 3 का multiple होगा, मंडे को यहाँ कितने number of books है, 15 है, और फ्राइडे को कितने है, 21, इनके बीच का difference कितना होगा, 6, जो कि 3 का multiple है, क्यानि यह भी point satisfy कर रहा है, यह भी हो गया, cancel, और साथ में हमारा puzzle भी solve हो गया है, अब चलो देखत है, questions क्या given है, इसके ओपर, question number one, देखो क्या कह रहा है, find the number of books sold on Thursday, Thursday को कितने books sell किये गये है, यहाँ पे 16 number of books sell किये गये है, ठीक है, question number one का answer होगा, 16, ठीक है, next question क्या कह रहा है, find the difference between the number of books sold on Saturday and Monday, Saturday यहाँ पे देखो, कितने number of books है, 7 है, और Monday कितने number of books है, 15 है, इनके बीच का difference कितना होगा, 8, question number two का answer होगा, 8, question number three, देखो क्या कह रहा है, how many subs are there between the subs which sold 6 books and the subs which sold 7 books, ठीक है, 6 books यहाँ पे है, Tuesday को, और 7 books यहाँ पे है, इनके बीच, 14, 16, 21, यानि 3 subs है, ठीक है, तो question number three का answer होगा, three subs, ठीक है, अब इस fourth question का answer आप मुझे, comment section में करना, ठीक है, और साथ में यह भी comment करना, कि आपने इस puzzle को solve करने के लिए, कितना time लिए, ठीक है, so यह था, main level puzzle set 7, ठीक है, आगे और भी puzzle solve करेंगे, I hope यह session आप सबको पसंद आया होगा, if you find this video helpful, do share this session with your friends, that's really helps us in reaching out to most students,